वडोद्रा शेहर कॉंग्रेस के द्वारा अजला कलेक्टर को आवेदन पत्र दिया गया जुनागड में रिजनल चैनल के कैमेरा मैन पर पुलिस की द्वारा की गई लाठी चार्श को लेकर सक्त कारवाही की मांग की गई जुनागड में टेंपल कमीटे के चुनाओं में गैरिती होनी की खबर पर हकीकत जानने पहुचे मीडिया कर्मी पर पुलिस ने लाठीया बरसाई प्राप्ति माहिते के मताबिक इस कवरेज के दोरान पुलिस और मीडिया वालों के बीच कहा सुनी होई थी और पुलिस ने उने पीछे धकिलने की कोशिश की तब एक पुलिस कर्मी ने रिजनल चैनल के कैमेरा मैन काई कैमेरा किट को तोडने का प्रयास किया और उसी की प्रतिक्रिया में मीडिया कर्मी ने पुलिस कर्मी को धका दिया और रोकने का प्रयास किया इस बात पर पुलिस का मिज़ाज बिगड़ा और उन्होंने कैमेरामेन पर लाठिया बरसाई हम नहीं मानते हैं कि गुजरात के पुलिस कर्मी इसी तरह से बरताओ करते हैं लेकिन ऐसे भी कुछ पुलिस कर्मी है जो लोग सही पर सवाल खड़ा करते है अब चौथी जागिर कहलाते मीडिया कर्मी को अपने काम करने की स्वतेंतरता ना दी जाए यह तो गुजरात में कभी हुआ नहीं है इस मामले को विपक्ष ने बड़ा मुद्दा बनाया है और आज पुलिस कर्मी पर कानूनन कारवाही करने की मांग गुजरात सरकार से की है ऐसे पुलिस कर्मी पर सरकार से कड़े रुख की मांग की गई चीज तरह से गुजवरात में बारबार हो रहा है पोली सत् mandatory दबन रही है अगर्टी बहुत पारटी के सासल मंनोगशाई करे में है और आज जिस तरह से मिकिल्द्या जिन्हागрост में कि लुजवधार में परिवार के साथ हुआ वो एक गटना ऐसी थी जिन भुजराज और बार्टे जिनता पार्टी को सुबा देन लाइब बात नहीं है क्योंकि मीडिया और देश का चौथा आधार स्थम है जो लोगों को देश की परिश्थिती अपने माध्यम से दिखाती मीडिया के उपर जिस तरह से लाठे चाथ लोग साई का मतलब किसी के उपर होता अन्याए दभी हुई आवाज को लोगों तक पोचाना जिसका काम है अन्याय को न्याय में बदलने के लिए मदद रूप होना वो चौथी जागे तो लोगों के सपोर्ट में लोगों के साथ में चलती है और जिससे लोगों को न्याय मिलता है उसी न्याय दिलाने वाले को जब चुनाओं के अंदर होती हुई गड़बड़ी को दिखाने के over video करम चारी विडिया के लोग गये तो उनकियर पर प्लिस दमन किया लाटी चार्शना जो करना चाहिए लोगों की जानमाल की हिपाज़त करती ही पारोज चोरी हो रही है रोगों हो रहे है लूट हो रहे है दारू बिक्षरिया है जudगार पर चल रहा है जो जो समाज के अंदर दूसर ने जिसको मिटाना उनका काम है वो करनी ही रहे हैं और जो सची राह पर चलने वाले लोग साही के अंदर लोगों तक की आवाज पहुचाने वाले मीडिया करें को दबाने की जो कोशिश किये हम उसको सब्सक्राइब में दिखोर देते हैं और यह कहना चाहते हैं कि हम मीडिया के साथ में हैं और मीडिया के साथ इस लिए है कि दभी हुई आवाज को लोगों तक पहुचाते हैं यह जैसा दमन और यसी दादागिरी लोग साही के अंदर नहीं चाप सकते हैं उसको रोकना सब की फरज है क्याए मीडिया ह भरजे और हम इसको दमन कारी नितियों को नकारते हैं और हम उनके साथ के रहे कर लगना चाहिए